हाई स्टुदेंस आएम तुम सत्यागी और वाल्ज इडियेटर और नीट रांग प्रिस्ट तो हमारे चाप्टर हो चुका है ओवर वन्चॉट हो चुका है खतम और मुझे यसा लगता है कि आपके दिमाग में अचेज़े ये चाप्टर छप चुका होगा तो now students we are having a quick revision for you guys दो पेज की ये notes लेके आई ये सुन्दर से colorful notes आपके लिए माम ने बहुत मेहनच से बनाए है और ये notes आपको टेलीग्राम पे भी मिल जाएंगे तो students इससे हम करने वाले हैं पूरे चाप्टर का complete revision these are the mind maps for you so start करते हैं तो पेटजी ये human reproduction chapter के अंदर हमारा ज इस तरह से gametogenesis होता है यानि कि gametes का formation होता है चीक है और उसके अलावा हमने देखा कि fertilization जब gametes बन गया तो fertilization होगा fertilization के होने के बाद में वहाँ पर होता है implantation जिसके लिए there is an embryonic development और वह embryonic development जो है implantation के बाद भी continued रहती है जहां पर 9 months का gestation period जलता है जिसके अंदर हमने बहुत सारे changes देखे थे हमने gastrulation भी पड़ा था और उसके अलावा students हमने वहाँ पर placenta की formation देखे थे उसके functions देखे थे उसके roles देखे थे और इन सभी में हमने देखा था कि किस सरह से hormones जो है हमारे system के साथ में जैसे कि आप देख सकते हैं so male reproductive system के अंदर हमने students क्या पढ़ा था हमारे पास होती है pair of testis उसके अलावा हमारे पास होते individually two scrotal sacs में present होते हैं और यह scrotal sacs एक scrotum में है ना यह खुद एक scrotum में वहाँ पर present होती है right तो एक पूरे scrotum के अंदर दो scrotal sacs है उसके अंदर testis है यादा रहा है सबको ठीक है and यह यहाँ पर हमारा उपर की तरफ हमारी pelvic region से connected होती है with the help of this inguinal canal है यह याद है सबको यह वाले inguinal canal then testis के structure की बात करें तो आपको याद होगा students हमारे इस testis के अंदर होते हैं बहुत सारे lobules इनको हमने testicular lobules कहा था ठीक है यह हमारे testicular lobules कितने होते हैं कम से कम भी 200 compartments ऐसे होते हैं जिसमें हर एक compartment में एक से लेके तीन तक हमारी seminiferous tubules present होती है राइट students सो यह seminiferous tubules इसके बाद connect होती है किसे हमारी male accessory ducts से तो नाव हमारी male accessory ducts कौन कौन से यह students हमारी पास में तो very first जो directly हमारे seminiferous tubules को join करती है वो है हमारी rate testers ठीक है तो यहां से हमारी rate testers निकलती है उसके बाद यह network को join करती है जो कि हमारा क्या था यादा रहे सबको vasa eferentia this was your vasa eferentia and उसके बाद students यह join करती है इस epididymus को जो की half आपके testers के उपर ही इस तरह से cover कर रहा होता है और इसके तीन regions भी हमने पड़े थे दा उपर वाला region that was your capute cap से मैंने आपको याद दिलाया था capute ठीक है और यह वाला region body होती है जिसको corpus कहते है this was the corpus and यह हमारा क्या था tail region that is the quarter right याद आ गया सबको यही सब हमने पड़ा था और इसके बाद students यह epididymus lastly join करती है हमारी last tube last accessory duct जो कि यह was difference अब students यह was difference कहां पर जाके उपर होती है was difference हमारे urinary bladder से इस तरह से loop हो के आती है और यहां पर हमारे जो seminal vesicles होते है इनकी ducts के साथ join करके बनाती है ejaculatory duct ठीक है तो यह देखो students मैंने यहां पर लिखा हुआ है यह ध्यान से देखो students तो यह हमारी जो दो was difference होती है यह seminal vesicles यह हमारे seminal vesicles है इनकी ducts के साथ join करके क्या बनाती है एक common ejaculatory duct बनाती है जो कि हमारी urethra में open होती है urethra को हम urino genital duct भी कहते हैं क्योंकि urinary bladder के अंदर उपर से देखो ureters भी आ रहे है यह क्या है उपर से urinary bladder के अंदर हमारे पास में finally एक opening के थरू जिसको हम बोलते हैं urethral meters finally यह open किस से होती है urethral meters से open होती है and lastly students यहाँ पर urethral meters से जब यह open होगी तो यहाँ से हमारा secretion होगा किसका sperms का और साथी urine का ठीक है the male accessory ducts अब आ जाते है glands पे तो glands को अगर हम ध्यान से देखे students हमारे पास total में कितने glands है हमारे पास यहाँ पर बीटा यह तीन glands होते हैं कौन-कौन से seminal recycles which is a pair of course एक single prostate gland और दो यहाँ पर मटर के दाने जासा bulbo urethral gland जिसको हमने एक और नाम भी दिया था क्या नाम दिया था जल्दी बोल दो coppers gland है ना हमने इसको coppers gland भी नाम दिया था ठीक है आपको इन सभी की secretions याद होगी समाइनल वसाइकल की secretions कैसी होती है alkaline होती है ताकि urethra का और vagina का acidic medium को neutralize कर सके साथ में इसकी secretions हम सभी को याद होगी क्या secretions थी fructose main secretion थी इसके अलावा यहाँ पर कुछ coagulating proteins होते हैं जो semen को coagulate करते हैं और होते हैं यहाँ पर हमारे कुछ क्याल्च माइन्स होते हैं इसके अलावा स्टूडेंट समाइनल वसाइकल जो होता है इसकी जो secretion है that is 60% कितना होता है इसका secretion itself is 60% प्रोस्टेट का हमारा लगबाग 25% होता है प्रोस्टेट का secretion acidic होता है यहाँ पर citric acid produce होता है साथ ही कुछ enzymes जैसे की acid phosphatase हो गये है न आपका amylase हो गया आपका यहाँ पर यह जो enzymes होते है प्रोस्टेट के जो enzymes होते है इस आर क्रिएटिंग acidic environment along with the citric acid ठीक है और इसके बाद Bulbourethral का सिर्फ 15% यहाँ पर secretion है Bulbourethral itself is enough for the you know तो वहाँ पर Bulbourethral की जो secretions होते है वो अलग से जाके हमारी जो male external genitalia that is the penis उसको lubricate करने में help कर रहा होता है which helps during the insemination during the coitus right तो lubrication में Bulbourethral की अलग से secretions होती है इसकी secretions में कैसी होती है alkaline होती है तो याद रखना students इसकी alkaline इसकी acidic इसकी alkaline overall जो semen का pH होता है that is somewhere around 7.3 to 7.5 ठीक है याद रहेगा सबको अब देखो students यहाँ पे हमारे पास हमने क्या बात करें कि यह सभी की secretions इनको बोलते है समाइनल प्लाजमा जो की हमारे sperm के साथ मिलकर क्या बना देता है semen बना देता है semen जिसका pH कितना बताया है मैं हमने अभी 7.3 to 7.5 यानि कि it is alkaline pH and reason alkaline का वही है कि यह आपके reproductive system का जो वहाँ पे acidic medium होता है उसको neutralize करता है ताकि sperms वहाँ damage ना हो जली से आगे बढ़ते हैं फटा फिट से देखो students last हमारे पास में आता है external genitalia जो की है penis जिसको copulatory आपका organ भी कहते है which helps in the act of the coitus right और यही insemination में help करता है students और students penis के अंदर हमारे पास erectile tissue होती है दो तरह की होती है कौन-कौन सी corpora cavernosa जो side में होती है आपके पास this will be a pair यानि यह दो होती है नंबर में this is corpora cavernosa and उसके अलावा हमारे पास होती है corpus pongeosum जो की बिलकुल center में होती है जिसके बीचो बीच हमारी urethra जा रही होती है तो urethra को surround करके रखती है ठीक है understood यह याद रहेगा erectile tissue और erectile tissue आपके erection में help करती है during the coitus right then students यह जो penis का end होता है इसको हम बोलते है this entire organ is your penis ठीक है and along with the scrotum penis along with the scrotum forms your external genitalia glance penis is the last part glance penis आपका यहाँ पर last part होता है students जो की lose a fold of skin से covered रहता है जोसको हम four skin या फिर हम एक और नाम भी था यादे एक और नाम भी क्या था prepuse ठीक है यह इसके नाम होते है clear हो गया understood yes or no यहाँ तक I hope सबको clear होगा clear है सभी को yes or no yes or no तो students since we have done this अब भी देखो इसके बाद में हमने पढ़ा तक इसके बार में स्पर्म का प्रडक्शन होता है तो अगर हम इसका टीएस देखे क्योंकि यह तो टीएस उसका कैसा आता है circular it is it is surrounded by your germinal epithelium एक पत्ली सी लेयर होते है और उसके अंदर हमारे cuboidal cells होते थे कौन से male germ cells तो पूरा it is lined by the male germ cells ठीक है उसके बाद हमारे primary spermatocytes फिर secondary spermatocytes फिर spermatids और lastly अंदर sperms है ठीक है आपको शायद बहुत इसको जूम करके देखोगे तो you will see it in the notes right and lastly students यहाँ पर जो लंबे लंबे cells थे वो कौन से थे हमारे sertoli cells clear हो गया now students अब जल्दी से आ जाते हैं female reproductive system पर female reproductive system के अंदर हमने क्या देखा यहाँ पर हमारे पस थे ovary accessory ducts accessory glands और external genitalia सेम चीजे है बस वहाँ पर testis होता है primary sex organ और यहाँ पर होता है your ovary तो primary sex organ क्या है which is actually producing your gametes and साथ में आपके male या female hormones respectively ठीक है तो यहाँ पर ovary is your primary sex organ now ovary मैंने आपको बताया था कि यह भी क्या होती है pair होती है it is attached with the help of the ligaments या देने आपको कौनसी ligaments अगर direct uterine की lining से attached है तो it is ovarian ligaments और अगर वो pelvic line से attached होती है तो suspended ligaments ठीक है चालो अब इदर आजो now look at the accessory ducts तो accessory ducts रपास कौनसी है fallopian tube again यह भी pair होती है 10 से 12 cm की लंबी होती है इसके अंदर further parts है कौन से in fundibulum पहला है which is a funnel shape structure और जिसके end पे finger like structure fim reattached होते है to capture the ova whenever it is released from the ovary right and इसके बाद में यह wider region हमारे ampula होता है and last region isthomas होता है which is meeting the uterus यह हमारे uterus है students uterus के तीन parts आपको बिताए थे जो उपर वाला हिस्सा होता है that is your fundus main body होती है and lastly you have the cervix which has a very thin canal जिसको हम बोलते है cervical canal और यह होती है vagina so students इसकी जो cervical canal है यह आपकी vagina के साथ मिलके क्या form करती है यही हमारी birth canal form करते है this is only forming the birth canal clear हो गया ठीक है यह हो गया accessory ducts यहाँ से ova निकलेगा तो transportation के लिए it is responsible similar to your accessory ducts in the mail ठीक है वहाँ पर transportation के लिए responsible थी यहाँ पर भी वही same काम होने वाला है now uterus की बेटा walls होती है तीन सबसे outer वाली होती है perimetrium उसके बाद myometrium होती है जो की smooth muscle से बनी होती है जो की contraction में जाती है during your parturation and endometrium endometrium हमारा last है यहाँ पर students endometrium का काम क्या होता है यह inner most lining होती है uterus की cavity को line कर रही होती है glandular होती है और menstrual cycle के दौरान इसी की shedding की बात हो रही थी ठीक है यही थी वो line चालो अब आते है external genitalia so external genitalia को हम वल्वा भी कहते है ठीक है वुल्वा कहलो वल्वा कहलो एक ही बात है and then accessory glands यहाँ पर हम accessory glands पढ़ते हैं NCRT में नहीं दिया बट मैंने आपको बता दिया था so let's study about that so हमारा सबसे पहला होता है बाहर का fatty tissue that is the mons pubis which is covered with your pubic hair इसके बाद आती है हमारी labia majora which is उसको upper lip भी हम कहते है students यह हमारी fleshy fold से बनी होती है इसके just नीचे होती है हमारी labia minora जिसकी दोनों endings उपर की तरफ एक finger like structure बनाते है जिसको clitoris कहते है clitoris आपको याद होगा मैंने आपको क्या बताया था clitoris is also homologous to the penis यह भी rectile tissue से बनी होती है ठीके arousal के लिए this is only responsible and then उसके इलावा students हमारी पास यह होती है यह अंदर वाली क्या है labia minora दिसको lower lip भी हम कहते है और बच्चे यह अंदर इसके अंदर हमारी पास में दो openings होती है उपर वाली opening को हम बोलते है urethral orifice और नीचे वाली को बोलते है vaginal orifice which is covered with a mucousy membrane mucous से बनी होई membrane होते है very thin membrane which often tear during the first coitus जिसको कहते है hymen और इसके side पे दो हमारे glands होते हैं जिसको हम बोलते हैं बार्थोलेंस gland और इसके side पे हमारे दो glands होते हैं जिसको हम बोलते हैं क्या para urethral gland तो यह दो glands होते हैं जिनके secretions का काम होता है lubrication provide करना again during the coitus चीक है understood हो गया आ गई यह सारी बात समझ में accessory glands और हमारा external genitalia भी हो गया है female में आचा students यह इसके अलावा यहाँ पर जो भी मैमरी glands को हमेशा हम female reproductive system के साथ ही associate करते हैं क्यूंकि right after the childbirth child care is important that only happens with the help of these mammary glands तो हर मैमल का यह character होता है it is pear again glandular tissue से बना होता है secretions होते हैं यहाँ तो यह एक mammary gland का structure यहाँ बना हुआ है it has a lot of lobules mammary gland हर एक mammary gland के अंदर individually एक की बात करें तो 15-20 mammary इस तरह से lobules होते हैं जैसे हमने testis में पढ़ा था ठीक है यहाँ पर होते है students बहुत सारे चुट-चुट-चुटे sack-like structure जैसे हमारे lungs में होते हैं alveolize same ऐसे but difference क्या है these are responsible for the secretion of the milk ठीक है तो यह milk का secretion करते है students and यहाँ से फिर हमारी निकलते है सबसे पहली हमारी होते है mammary tubule फिर होते है mammary duct and then एक wider region इसको बोलते है mammary ampulla and lastly students we have the lactiferous ducts which joins the nipples and baby जब भी nipples के थ्रू milk को सब करने की कोशिश करता है तो oxytocin नाम का hormone which is also known as the milk let down factor this is responsible for the contraction of the smooth muscles and it leads to the release of your milk ठीक है और production के लिए prolactin responsible होता है तो milk की synthesis के लिए prolactin and milk का निकलने के लिए release out के लिए oxytocin ठीक है clear इसके लागा यहाँ पर बहुत सारी fatty tissues होती है जो आपके mammary glands में होती है अच्छा अब milk का production रुखता कब है क्या सारी जिन्दगी milk production होगा नहीं जब baby feed करना बंद कर देता है तो जब mammary glands empty नहीं होते तो यह inhibitory peptide वही पर present होता है और धीरे धीरे यह क्या करता है milk की production को inhibit करने लगता है and it stops after some time right अब आजाते है gametogenesis पे that is the formation of your gametes जब यह male में होता है तो spermatogenesis बोलते है female में होता है तो oogenesis बोलते है आचा male में students यह start हो जाता है puberty से लेकिन female में यह birth के time से ही fetus में ही start हो जाता है this is the major difference जो मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया था अब आजो students puberty पे यह start हो जाता है तो male की body में बहुत चारे ऐसे male germ cells होते हैं जो हमने यहां पे पड़े हैं टेस्टीस वह समिने फिरस्टिब्यूल की lining के around जो हमारे male germ cells होते हैं उनी की बात हो रही है उसमें से कुछ cells जो होते हैं they continue to divide and they start forming your spermatogonia उनकी क्या चलती रहते हैं mitosis यहां पे दोनों process चलेंगे mitosis भी meosis तो mitosis से हमको और spermatogonia मिलता है whereas कुछ S.A. cells होते हैं जो specialized हो जाते हैं for the meosis तो S.A. cells को हम बोलते हैं primary spermato sites ठीक है यह deployed है अभी यहां पर deployed deployed कोई reductional division नहीं होगा है तो सबसे पहले primary spermato site goes under the equal equational division not the equational division but equal cytoplasmic division वहां पे होगा जैसे female में नहीं हो रहा था ठीक है होगा तो reductional division meosis होता है लेकिन equal होती है this division is equal in terms of your cytoplasm ठीक है तो cytoplasm यहां बराबर बराबर आता है secondary spermato sites यह अभी हमको haploid मिल गया है first meosis हो गए second meosis के बास students हमको मिल जाता है spermatids and lastly यह spermatids differentiate करके क्या बना रहे थे हमारे sperms यानी spermatozoa ठीक है तो यह जो पूरा process होता है इसको हम क्या बोलते है spermatogenesis यहां पर जो specific process होता है आपका जिसमें spermatids से spermatozoa में conversion होता है इसको बोलते है spermiation and उसके अलावा students जब हमारी sperm seminiferostibule को छोड़के निकल जाता है initially यह इस अटोली cells के head में embedded रहते है spermatids होते है nutrition derive कर रहते हैं जब यह पूरी तरह नारिश हो चुके है जब यह spermatozoa में convert हो गए तो delete the seminiferostibule and release out and this process is known as spermiation तो तीनो terms clear हो गई होंगी I guess I suppose ठीक है चालो अब आजाते हैं आपके oogenesis पे तो oogenesis में क्या होता है it starts at the puberty, puberty पे शुरू हो जाते है बच्चा और लेकिन उससे पहले क्या हुआ है उससे पहले यहाँ पे जो oogonia की formation है वो fetus में ही हो चुकी होती है ठीक है process में उससका start होता है puberty में यहाँ की तरह लेकिन यहाँ पे स्पर्माटो गोनिया प्यूबर्टी में बन रहे थे यहाँ पर oogonia हमारे कहां बन जाते वीटा it forms in your fetus itself ठीक है fetus में सारे हमारे लगबग आपके कितने दो मिलियन आपके उगोनिया बन जाते हैं दोनों के अंदर ठीक है so यह उगोनिया जो होते है students धीरे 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 आपके degenerate करने लगते हैं जिसको atrasia बोलते हैं and after birth हमारे पास में in fact और कोई उगोनिया नहीं बचता सिर्फ यह उगोनिया जो है अब degenerate करने लगेंगे और puberty तक आते आते सिर्फ 60-80,000 हमारे पास में रह जाते हैं ठीक है understood अब देको होता क्या है ugonia initially forms यह हो गया यह साब fetal life में हो गया है ठीक है and students यह primary oocyte में convert हो जाते हैं meiosis start हो जाती है लेकिन meiosis complete नहीं है सर्फ एक step meiosis का शुरू हुआ है that is our pro phase 1 और यह pro phase 1 में ही आके क्या हो जाते हैं arrest हो जाते हैं है न हमारे primary oocyte pro phase 1 में ही आके arrest हो जाते हैं इसके बाद सिर्फ वहाँ पे follicles का development चलता है तो आपको यह दोगा पहले initially हमारे पास इस तरह से primary follicle बनती है जहां पे granulosa की layers इनके पास surrounding में आ जाती है यादा रहा है सबको ठीक है यहां पे बन जाती है lastly we have the graphene follicle graphene follicle students हमारे mature follicle है यहां पर एक चीज और extra हो रही है layers तो आपके बड़ी रही है follicle mature हो रहा है साथ में यहां पर जो हमारा ओवा होता है ठीक है अभी मैं बताऊंगी कौन सी stage पे है राइट तो उसके surrounding में zone pellucida यहां पर बनना चालू होती है यहां पर पूरी तरह zone pellucida बन चुकी होती है ठीक है graphene follicle में zone pellucida भी बन जाती है understood इतनी बात I hope सब को समझ में आई होगी तो initially हमारे पास यह यहां तक सारी stages पे primary oocyte रहता है tertiary follicle पे हमारा यह primary oocyte की होती है सबसे पहली meiosis जहां पे it converts into the secondary oocyte और साथ में यहां पे release हो जाती है एक first polar body so यह होती है एक unequal division in terms of cytoplasm तो polar body के पस बहुत थोड़ा से cytoplasm आता है इसके पास बहुत ज्यादा आता है ताकि it can go further under the division polar body का कोई division में काम नहीं था यह degenerate होने वाली है यहां पर भी हमने यह देखा यहां पर भी हमने यह देखा दोनों जगा polar body degenerate होती है यहां पर students हमको क्या मिल गया हमको मिल गया हमारा secondary oocyte अब इसके बाद में students graphene follicle जब बनता है तो मतलब यहां पर हमारे पस क्या secondary oocyte है तो यह secondary oocyte release होता है during the ovulation देखो मैंने यहां लिखा भी है specifically mark किया है तो यहां पर ovulation जब होता है ठीक है अभी हम पढ़ेंगे menstrual cycle में जब LH के बहुत जादा surge आ जाता है उसके वज़े से ovulation होता है तो बेटा it initiates your second meiotic division जहां पर we get a ootid that is our ova and a second polar body that is going to degenerate यह secondary oocyte जो यहां पर form हुआ है students this also arrest itself at the metafase 1 इसके बाद यहां पर division नहीं होगा यह metafase 1 पर ही रुख जाएगा anaphase 1 यहां तब तक नहीं होता जब तक की sperm की entry नहीं होती जब तक की fertilization नहीं होता clear हो गई यह बात छीक है साथ में पीटा अब graphene follicle का जो बचा हुआ पार्ट है that is your corpus luteum yellow color की body है lutein pigment present होता है ठीक है glandular है बहुत सरे hormones बनाएगा यह सब हमने पड़ा है अब इसके इलाबा students अब corpus luteum कुछ time के लिए वहाँ wait करता है once your LH drops your corpus luteum degenerates and it converts into a last scar like structure fibrous body है that is your corpus albicans which is just a scar that is again going to degenerate ठीक है इतनी बात I hope सब को समझ में आगे होगी चालो अब आगे देखो students now we have the menstrual cycle तो भी menstrual cycle के अंदर क्या था हमारे पास में ये एक ऐसी cyclic event होती है जो की female की body में human females में होती है it starts from the puberty जुसको हम मिनाक कहते है 11 to 13 years पे start हो जाती है और end कब होती है 50 to 50 years of age 55 years of age पे जाके ये pause कर जाती है जुकर me no pause कहते है इसके कौन-कौन से phases है हमारे पास में ध्यान से देखना students हमारे पस में कौन- दिन होता है that is the menstruation then उसके बाद में हमारे पास आता है follicular phase फिर आता है luteal and then finally we begin the next cycle ठीक है तो 28 दिन का ये पूरा सफर रहता है cyclical event है यानि की बार-बार-बार-बार repeat होगा है na cyclical है आप देखो students इस पूरे दौरान क्या-क्या changes हो रहे होते है the changes are in the uterus the ovarian hormones that is your progesterone and estrogen ovarian events and साथ में आपके जो LH और FSH that is your pituitary के hormones ठीक है चालो देखते हैं क्या है students यहाँ पर initially हमारी body में FSH, LH, progesterone, estrogen सब खतम हो जाता है एक time में सा आता है जब fertilization नहीं होती ठीक है तो body जो है fertilization का weight करती है endometrium ने fully खुद को प्र नहीं होता तो सारे hormones एकदम से नीचे गिर जाते है which leads to the rupture of your endometrium जिससे क्या होता है जो वो ruptured endometrium है अंदर का जितावी blood है dead cells है along with the unfertilized हो यह सब body से बाहर आ जाते है in the form of your menses that is the menstrual flow ठीक है यह 5-7 दिन की कहानी चलती है 5-7 दिन तक यह differ करता है individual to individual इसके बाद students अब ध FSH बढ़ने लगता है जिसकी वजह से हमारे follicles ovary के follicles जो है वो grow करना चालू करते है ठीक है जब यह ovary के follicles grow करते है तो यह release करते हैं हहां से estrogen hormone estrogen hormone की presence में हमारी जो endometrium lining है यह proliferate करना यानि की थोड़ थोड़ा बढ़ना चालू करती है इसलिए इसको follicular और proliferative phase कहते है and साथ-साथ हमारा एक और hormone यहां पर बढ़ना चालू होता है that is our LH. LH का secretion 14th day पर इतना जादा हो जाता है that is the known as LH surge इसकी presence में ovulation होता है it leads to the ovulation and it happens on the 14th day 24 आज तक यह over weight करता है कि fertilization होगा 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 बढ़ नहीं होता तो now what will happen this will degenerate ठीक है यह क्या हो जाएगा अब इस इसको fertilize नहीं किया जा सकता अब degenerate कब होता है उसका उसके लिए कुछ कहानी चलेगी menstrual cycle में यह unfertilized ओवा release हो जाएगा ठीक है लेकिन तब तक क्या event चल रहा है तब तक देखो जब LH आपकी बॉड़ी में होता है तो LH is responsible for the formation of your corpus luteum जोंकि yellow color की बॉड़ी है और corpus luteum खोद glandular है यह progestron hormone बनाता है इसलिए आप देख रहे है कि progestron का level या बढ़ गया है progestron in turn क्या करता है endometrium lining को maintain करता है तो हम देख रहे हैं कि endometrium ने अभी पूरा blood vessel से भरके अच्छी खासी prepare होगी है किसके लिए fertilization के लिए but fertilization अगर फिर से नहीं होती तो corpus luteum तो LH का आपका जो है सफर जो है यहाँ पर खतम होने लगेगा फिर corpus luteum भी degenerate होने लगेगा हमारा progestron भी धीरे धीरे जो है यहाँ पर खतम हो रहा है देख सकते हैं and at the end हमारी next cycle start हो जाएगे क्योंकि endometrium को maintain करने वाला hormone ही नहीं बचा ठीक है so it marks the next cycle देख सकते हैं LH गिरा corpus l luteum degenerate हुआ progestron घर्टा endometrium ruptures and next menstrual cycle शुरू हो गए ठीक है बच्चे आगे सब को समझ में अब आ जाती है तो हमने gametogenesis पढ़ा था कि gametes का formation होता है पहले तो एक बार उन gametes की शकल देख लो कैसे gametes बने थे sperm की अगर बात करें तो इसका structure देखो इसमें क्या होता है हेड होता है नेक होता है मिडल पीस होता है और टेल होती है ठीक है यह सारी चीजे होती है हाँ पर ध्यान सा सुनते जाना students आचा तो यहाँ पर इस हेड के ऊपर होती है एक आक्रोजोम जिसके इंदर sperm license यानि hydrolytic enzymes प्रेजन होते है और यह हेड है जिसके इंदर nucleus है पूरा इसके body के surrounding में एक होती है plasma membrane ठीक है तो आप माप कर ले ना मैंने नहीं बनाए हापे तो इसकी body के surrounding में क्या होगी एक plasma membrane होगी क्योंकि भाई यह cell है ना तो cell के surrounding में plasma membrane ठीक है अब नेक के अंदर क्या होते है नेक के अंदर होते है बिटा आपके centrioles जिसमें आगे वाला proximal पीछे वाला distal जो की middle piece के अंदर axial filaments बनाना चालू करेगा जो की अपके पूरी टेल में रन होने वाली है अब इसी axial filament के surrounding में circular arrangement हो जाता है किसका mitochondria का in the entire middle piece और यह mitochondria जो है energy provide करते है हमारे sperm को और tail के अंदर हमारे यह filament है actin filament है यह movement provide करेगा अब students इसका यह micro tubule से बने होते हैं यहां पे यह filaments form हुए है और इसके arrangement कैसे होते है 9 plus 2 ठीक है micro tubular है यह याद रखेंगे और इसके लावा मुझे और क्या बताना था हां जी एक और बात सुनते जो students की यहां पर यह जो अक्रोजोम आया है यह कहां से आया है यह spermatted जब होते है उससे differentiate करके तो उसकी जो गोलजी बॉड़ी होती है वो यहां पर अक्रोजोम बनाती है ठीक है गोलजी बॉड़ी क्या बनाती है अक्रोजोम बनाती है यह question आ सकता है ध्यान रखना चालो अब इदर देखो ओवा का structure देख लो ओवा के पास एक again plasma membrane होगी यह plasma membrane है तो plasma membrane के बीच में थोड़ी सी space होती है जिसको हम perivitaline PVS लिखा है मैंने perivitaline space होती है ठीक है students डीटेल में अगर पढ़ना है तो मेरा lecture देख लेना मैंने वहापे सब कुछ explain किया है now students यह अंदर की तरफ nucleus होगा इसके पास में और इसके पास में green color की जो मैंने यहाँ layer दिखाई है वो है plasma membrane के बाहर हमारी zona pellucida की layer ठीक है यह zona pellucida है और उसके surrounding में कुछ cells होते है that is the corona radiator के cells यह दोनों ही हमारी जो granulosa cells थी ना उसी से बने है ठीक है याद रखना पूछ सकत यह भाई कि कहां से आया concept clear होना चाहिए हर चीज का चालो इदर आजो अभी क्या हो रहा है fertilization तो fertilization काई steps में होते है सबसे पहले तो हमारा sperm को active होना पड़ीगा तभी वो fertilization कर सकता है तो इस activation process को हम बोलते है कपासिटेशन के अंदर क्या होता है अक्रोजोम के उपर students एक लेयर होती उसको रिमूव कर देते हैं ठीक है ताकि उसके जो receptors है वो क्या हो जाए वो ऐसे मतलब फ्री हो जाए ना receptors के सरौंडिंग मेंब्रेन रहेगी उसको धका रखेगा तो कैसे करेगा नहीं कर पाएगा तो receptors को खुलना पड़ेगा वो धक्कन हटाना पड़ेगा तो उसके लिए activation होता है यह female reproductive track के अंदर होता है next आता है अक्रोजोमल reaction के अंदर क्या होता है यहाँ पर बहुत सारे enzymes अक्रोजोम के अंदर है कौन-कौन से लिख अपनी notebook में मैंने detail में आपको बताया हुआ है त अपसे पहले students यह क्या करेगा इस corona radiator को तोड़ेगा है ना it is going to break this corona radiator और साथ में यहाँ पे कुछ hyaluronic acid होता है तो इसको तोड़ेगा ठीक है इस acid को ब्रेक करेगा और फिर जोना पहले सुड़ा को तब यह अंदर plasma membrane तक जा सकता है क्या कहते हो बात समझ महीं पहले तो barrier break क के बाद अंदर एंटर करेगा ना हाँ तो यह barrier इस acrosomal reaction से करता है hyaluronidase enzyme इस hyaluronic acid को break करता है ठीक है zona pellucida penetrating enzymes जिसको हम zona penetrating enzymes भी कहते हैं वो इस pellucida layer को तोड़ेगी फिर उसके अलावा students यहाँ पर corona radiata penetrating enzymes इसको तोड़ते हैं यह जो zona pellucida zona license भी कहते हैं हम इनको और इसको acrosin भी कहते हैं बहुत सारे इसके नाम है ठीक है तो यह तीनों enzymes मिलके कौन-कान से hyaluronidase then we have the corona radiata corona penetrating enzymes ठीक है और तीसरा हमारा यहाँ पर क्या है यह तीनों मिलके यह पूरा तोड़ते हैं इसके बाद में यहाँ पर होती है कुछ cortical reactions देखो आपको याद होगा मैंने आपको बताया था कि जो ovary का structure होता है ठीक है अच्छा मैंने नहीं बताया आपको ठीक है मैं बता देती हूं तो ovary का structure कुछ ऐसा होता है students ovary के boundary पे हमारे पास में होती है we have your एक germinal epithelium होगी उसके अंदर होती है tunica albogenia की layer और अंदर होता है stroma जो की divided हैं into cortex and medulla तो जो cortex वाला बाहर वाला पार्ट होता है students वो cortex वाला पार्ट के अंदर कुछ granules होते हैं जिनको cortical granules कहते हैं अब यह granules release करेंगे कुछ enzymes बट कैसे वो ovary की plasma membrane के साथ जाके fuse करते हैं ठीक है they are going to fuse there और उसके बाद में वहां पे release करते हैं इन enzymes को तो यही enzymes यहां हमारी plasma membrane और zona pellucida के अंदर भी release हो रहे हैं ठीक है यह same हमारे enzymes cortical enzymes यहां भी present होते हैं यह वही cortical enzymes हैं और वो यहां भी present होंगे students and they are going to release these cortical enzymes जिससे zona pellucida क्या हो जाती है काफी जादा tough हो जाते हैं it does not allow polyspermia even your acrosomal reactions ने जब इसको break किया तो उसने भी polyspermia को रोका है तो यह दोनों चीज़े मिलके क्या करते हैं polyspermia को रोकते हैं यानि they do not allow any other sperm to enter है ना अब इसके बाद यहां पे कोई और sperm enter नहीं कर पाएगा understood इन्होंने polyspermia रोक दी है अब lastly students sperm जो है entry करता है अंदर entry मारेगा जिसके लिए एक fertilization cone यहां बनता है यह यहां इस cone structure में आ जाती है और sperm फिर अंदर enter कर जाता है ठीक है और उसके बाद में it will release its nucleus फिर उसके बाद दोनों nucleus का division होगा cytoplasm जो है मतलब cytoplasm का ratio will remain the same ठीक है तो यहां पे हमारा nuclear का division बढ़ रहा है लेकिन cytoplasm equally divide नहीं होता cytoplasm हमारा कम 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 होता चला जाएगा तो यह stages कैसे आती है 2 cell 4 cell 8 cell 8 से लेके 16 cell stages तक आती है इन सबी stages को blastomeres कहते है 8 से 16 celled stage जो आती है इसको हम बोलते है moriula ठीक है तो यह सबी कुछ कहा हो रहा है हमारी fallopian tube के अंदर हो रहा है देख सकते है students finally हमारे पास में आता है एक early blastocyst and then we have the late blastocyst तो यह जो blastocyst का structure होता है वो खुद को इस तरह arrange करता है कि बाहर की तरफ हमारे पास में बन जाती है trophoblast की layer और अंदर की तरफ हमारे पास में होते inner cellular mass ठीक है अब बेटा जी यह जा करेगा खुद को endometrium lining के अंदर जिस process को हम implantation कहते है ठीक है once this happens students अब धीरे धीरे यहाँ पर placenta की formation होती है and further embryonic development होता है इसी को हम embryonic development कहते है अब देखो students यहाँ पर छोटू सा process में बता रही हो detail process आपको class में मिलेगा तो यहाँ पर क्या होता है students यह हमारी जो trophoblast के layer होती है यह धीरे धीरे अपने आपको expand करने लगते हैं endometrium के अंदर देखो किस तरह से interdigitate कर रहे है endometrium के अंदर चली गई है and it itself is divided into two parts कौन-कौन से यह जो हमारी endometrium के अंदर है इसको syncytio trophoblast बोलते हैं और यह वाला जो अभी trophoblast का ही पार्ट है जो आपके इस blastocyst का ही पार्ट है इसको बोलते हैं cytotrophoblast ठीक है यह बात समझ में इसके अलावा students यहाँ पे इसका जो inner cellular mass था now it starts getting dividing ठीक है अब यहाँ पे हमारे पास में कुछ cells form होते हैं एक लंबे-लंबे rectangular cells form होते हैं जिसको हम epiblast कहते हैं और उसके जस्ट नीचे हमारे चुट-चुटे cuboidal cells जिसको हम hyperblast बोलते हैं अब यही दो layers मिलके हमारी embryonic disc बनाती है ठीक है यही क्या मनाईगी embryonic disc बनाएगी और इनी से हमारे ectoderm, mesoderm, endoderm यह सब फ़र्म होते हैं बहुत detailed में हमको नहीं पढ़ना क्योंकि human में बहुत complicated होता है in fact बहुत हारी kitabों में यह भी लिखा गया है कि इतना detailed में हम उसको नहीं समझ सकते ठीक है इतना detailed में नहीं समझ सकते क्योंकि it is very complicated and बहुत क्विक प्रोसेस होता है, हां कुछ को चीजें जो है, वो आपको बताई जाती है, कि किस तरह से आपकी एम्नियोटिक लेर्स फ़र्म होती है, किस तरह से आपका ब्लास्ट और सील डिवाइड करते है, वहाप एक मिजोडम बनती है, ठीक है, वो सब आपको बताया भी गया है, क्लास में, चालो, अब इदर आजो, अब इदर आजो, अब इदर आजो, now look at the students, so यहाँ पे हमारा, एक सिकीन, just give me one second, इसको थोड़ा इदर खिसका देते हैं, ओके, अब देखो students, यहाँ पे क्या हो रहा है, यह जो प्रोसेस हुआ है, यह जो प्रोसेस हुआ है, और फिर उसके बाद हमको यहाँ से हमारी 3 embryonic layers मिलती है, ectoderm, mesoderm, endoderm, इनी से सारे हमारे cells, tissues, organ, organ system और complete human बनता है, आपने इनके बारे में शायद और कहीं पे आपका जो tissue वाला chapter है, वहाँ पढ़ा भी होगा, so ectoderm से हमारी जतनी भी skin है, nails है, hair है, यह सब बनता है, mesoderm स जितनी भी visceral organs की lining होती है, साब mesoderm से बनती है, visceral organs in fact सारे mesoderm से बनते है, और endoderm उनकी lining form करता है, ठीक है, चालो, अब बात करते हैं, हमारा last यहाँ पे, धीरे-धीरे क्या होगा, placenta की formation होने लगेगी, students, यहाँ पे, यहाँ पे, जो हमारी trophoblast होती है, उससे chorionic villi, finger-like structures, chorionic villi form होती है, यह हमारी chorionic villi है, students, और यह जो पूरी layer बना रहा होता है, इसको हम बोलते है, chorion, ठीक है, this layer is chorion, then students, यह हमारा fetus है, इस fetus के surrounding में, एक sack बन जाता है, which is again covered by a layer, जिसको हम बोलते है, amnion, इस sack को बोलते है, amniotic sack, इसके अंदर fluid होता है, amniotic fluid, इसके अंदर cells होते है, amniogenic cells, ठीक है, यह वही fluid है, आपको याद होगा, जिससे हमने क्या किया था, amniocentesis, ठीक है, और यह क्या कर रहा है, fetus को desiccation से बचाता है, वहाँ पे shock absorber की तरह काम कर रहा है, thermoregulator की तरह काम कर रहा है, यह functions बता होने चाहिए, right students, and students, यहाँ पे हमारा जो uterus है, uterus के अंदर, जो हमारी uterine lining है, the endometrium, now it has been divided into three parts, इसको हम अब decidua कहते हैं, इसके लिए एक नाम यूज़ करते हैं, decidua, so यह जो उपर वाला part होता है, जो कुरियानिक विल लाए के साद, the otages को हम बोलते है, decidua bacillus, यह parietal में जो होता है, इसको decidua parietal बोलते हैं, यह pariet में जो है, periphery में जो है, और यह जो दूसरा है, यह बूरा, एक capsule जैसा जो बना लिया, which is filled with the maternal blood, इसको बोलते है, capsularis, क्योंकि इसने capsule बना लिया है, understood, ठीक है students, and lastly students, यहाँ पे हमारा cervix के अंदर, एक plug, mucus plug, form हो जाता है, यह भी किस ने बना है, mucus plug, बेटा, यह mucus plug हमार प्रोजस्ट्रोन होर्मोन ही बनवाता है, cervix से, ठीक है, जो प्रोजस्ट्रोन होर्मोन प्रेगनेंसी के दौरान रिलीज होता है, corpus luteum रिलीज करता है, तो इसका एक और function भी है, यह cervix का यहाँ प्लग भी बनवाता है, understood, ठीक है, अब देखो students, यहाँ पे हमारे पास मे यहाँ पे allantois, एक sack जैसा structure है, इसका humans में कोई खास रोल नहीं होता है, ठीक है, similarly we have a yoke sack, इन दोनों के ही कोई खास रोल नहीं है, then we have this amnion, जो amniotic fluid के surrounding में है, and this is lastly our corion, जिसने corionic villi बनाई है, अब यहाँ पर हमारी interdigitation से कौन से टिश्यू बनती है, प्लसेंटा बनती ह है, अब यह आपस में इतनी जादा interdigitated होती है, यहाँ पे mother और baby के बीच में बहुत अच्छा bond बन चुका है already, ठीक है students, तो देखो किस तरह का bond होता है students, यहाँ पे पहली बात तो इनके arteries, veins सब एक दूसरे में diffuse हो रही है, सारी arteries, veins एक दूसरे में, यहाँ पर क्या हो रही nutrition provide करता है, यानि blood से nutrients को देता है, excretion में help करता है, यानि जो भी extra nitrogenous waste है, fetus की body का, उसको कौन लाके देगा students, उसको placenta वहाँ से निकालेगी, ठीक है, और साथ में respiration, gashes exchange में करेगा, oxygen देगा, CO2 निकालेगा, और एक barrier की तरह भी काम करते हैं, teratogens होते हैं, कुछ ऐसे agents होत जो जाके बच्चे के लिए harmful हो सकते हैं, उसके growth के लिए उसको अंदर जानी से रोकेगा, immunity देता है, IgG antibody यहाँ पे बच्चे को मिलती है, ठीक है, storage करता है, fats का, glycerol का, इसके अलावा students endocrine भी है, progesteron बनाता है, ठीक है, progesteron बनाता है, और क्या क्या बनाता है, HCG, human koreanic gonodot trafin बनाता है, HCG, HPL, yes estrogen, सारे hormones कौन बनाता है, हमारी, यह placenta बनाती है, in fact, जो HCG, HPL है, और एक relaxing hormone होता है, जो हमारे corpus luteum से release होता है, students, from our ovary, यह तीनों, केवल ऐसे hormone है, जो सिर्फ और सिर्फ कहां पर release होते हैं, सिर्फ और सिर्फ हमारे pregnant women के ही अंदर release होते हैं, और कही पर हमको यह नहीं मिलते, ठीक है, इन दोनों का काम होता है, कि यह हमारी endometrium lining को maintain करता है, हमारे corpus luteum को maintain करते हैं, ठीक है, चालो, अब आगे देखो, students, parturation के अंदर क्या हो रहा है, parturation एक ऐसा process है, आचा, यह मैं बताना भूल गे, यहाँ पे, these are connected with the umbilical artery and umbilical veins, directly fetus के होते हैं, fetal, आपकी जो tissue है, उसके अंदर भी maternal blood आ रखा है, यानि full diffusion है, diffusion process से ही, यह यहाँ से क्या लेते हैं, nutrition को लेते हैं, gashes exchange and everything is going on, ठीक है, even your antibodies pass through it, ठीक है, only antibody which passes through the placenta, that is the smallest antibody IgG, okay, अब यह fetus है, students, fetus को मिलता है, किसके through umbilical cord, इसके surrounding में connective tissue होती है, और अंदर हमार umbilical arteries और veins है, यह cord बना देती है, जिसको हम बोलते है, umbilical cord, clear हो गई, ठीक है, चालो, यह fetus को placenta के साथ अटाच करती है, now come here, that is the last part, that is your parturation, तो parturation के अंदर, अचा, एक चीज और students, जो HCG hormone होता है, this is released by the trophoblast of your placenta, और यह starting में ही, जब जैसे ही implantation होता है, trophoblast आपके बन च students, it start releasing your HCG hormone, और यही HCG hormone हमारे urine के अंदर भी आ जाता है, जिससे हम pregnancy test करते है, we confirm that the women is pregnant, ठीक है, चालो, parturation में क्या होता है, parturation सुनो, parturation को ध्यान ससन्ना, यह हमारी जो NCRT में बता है, बहुत थोड़ा सा part दिया, मैंने आपको थोड़ा सा इसका detailed explanation दिया, कि actually parturation कहां से originate ह NCRT जो बताती है, वो यहां से बताती है, यहां से बताती है, कि fully developed fetus ने, क्या किया, fully developed fetus ने आपका ऐसा किया, वैसा किया, है तो हम थोड़ा सा इसको detail में पढ़ेंगे, हां जी, देखो, मैं बताती हूँ, थोड़ा सा हम इसको करते है, detail में, ध्यान से देख लेना, बस last ह हम लोग कही है, all right, so yes, देखो, initially, क्या होता है, last major parturation हो रहा होता है, तो हमारी जो placenta है काफी weak पढ़ गए, ठीक है, जिसकी विज़ा से हमारा progesterone hormone जो है, वो काफी हद तक गिरने लगता है, ठीक है, और साथ हमें students, हमारा जो fetus है, अब जब progesterone endometrium धंग से maintain नी हो रही लगता है, ठीक है, uneasy fetus को feel होने लगता है, तो यानि यहाँ पर fetus कैसा हो चुका है, fully developed हो चुका है, तब ही ऐसा हुआ है, अब इसके साथ सा placenta एक hormone release करती है, कौन सा corticotrophic releasing hormone, corticotrophic releasing hormone, जो कि हमारे hypothalamus से normally release होता है, वो यह placenta release करती है, अब यह जाके हमारे pituitory को target करेंगे और वहाँ से जाके, adrenocortico-trophic hormones release कराती है, अब यहाँ से students, यह हमारे पास दो तरह के hormones release होता है, कौन से, cortisols and some androgens, ठीक है, now students, यह cortisols क्या करती है, यह हमारे fetus के lungs को prepare करती है, और यह जो यहाँ पर androgen form हुआ है, यह हमारे estrogen में convert हो जाता है, by the placenta, placenta इसको estrogen में convert कर जात जब estrogen बढ़ता है, तो it will activate, it will start, you know, sending signals for the synthesis of the prostaglandin, जब estrogen बढ़ता है, तो prostaglandin body में release होता है, जब prostaglandin release होता है, prostaglandin का काम क्या होता है, contraction कराना, तो students, यह क्या कराएगी, यह आपकी mild contraction चालू कर देती है, यहाँ से हमारा neuroendocrine system activate होता है, जिसकी बात NCRT करती है, तो उसस पहले का process शायद आपको नहीं पता था, वो अब आपको समझ में आ गया है, तो अब आपका neuroendocrine system जो हो चालू होता है, जिससे हमारे signals जाते है, सबसे पहले hypothalamus के पास, फिर उसके बाद हमारी posterior pituitory के पास, वहाँ से वो GnRH, यानि gonadotropin releasing hormone, release कराएंगे, फिर वो जाके posterior pituitory को target करता है, और वहाँ से oxytocin hormone बनता है, oxytocin हमारी body में calcium के levels बढ़ाते है, जिससे again बहुत जादा contraction होता है, उससे और जादा prostaglandin बढ़ता है, जिससे और positive feedback जाता है, और oxytocin बढ़ता है, धीरे धीरे हमारी contractions बढ़ती जाते है, बढ़ती जाते है, बढ़ती जाते अब यह जो birth है, यहाँ पर तीन steps में हो रहा है, initially आपका क्या चल रहा है, यह labor pains चलते है, that is the first stage, second stage में बच्चे का delivery होता है, और तीसरी stage में placenta को बाहर निकाला जाता है, यह तीन stages होते है students, and आपने crowning शब्दी सुनाओगा, वो first stage में दिखता है, जब बच्चे का delivery होने Lactation is the last thing, बिटा, जब आपका बच्चा बाहर आ गया है, तो उसके तुरंट बाद उसको चाहिए child care, जो की memory gland से मिलती है, जिसकी बाद हमने कीती है, तो Lactation हमारा क्या होता है, right after the delivery, it starts 2-3 दिन तक एक बहुत ही nutritive milk निकलते है, जिसको हम बोलते है, कॉलेस्टरॉम 2-3 दि antibodies, बहुत सारा proteins होता है, ठीक है, fats कम होते है, proteins बहुत जादा होते हैं, इसके अंदर और IgA antibodies भी होती है, फिर उसके बाद जो भी महिला है, वो 6 महीने तक intense lactation करती है, जिसके अंदर हम lactation lemonorrhea नाम का, है ना, एक natural protection method भी, natural आपका birth prevention method भी वो होता है, वो इसी का basis है, आपको अ lactan और milk को बाहर कौन निकल वाएगा, oxytocin hormone, और बंद कौन कराएगा, inhibitory peptide, ठीक है, आपकी जो milkation है, आपकी जो lactation उसको बंद कौन कराता है, inhibitory peptide, और जो यहाँ पे milk produce होता है, उसको composition क्या क्या है, उसमें सब कुछ है, आपका, उसमें fats है, उसमें water है, बर-बर के पहली vitamin D नहीं होता, और vitamin C भी कम होता है, ठीक है, तो यह सारी इन फिर भी इसके अंदर काफी कुछ है, बच्चे को 6 महीने तक वो अच्छे से nutrition दे सकता है, इसलिए doctor बोलता है कि 6 महीने तक आपको बाहर का कुछ देने की जरूरत नहीं है, उसके बाद ही solid start किये जाते है, and here ends your chapter thank you so much, bye bye and take care